नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Cricinformer में। तो आईपीएल स्क्वाड एनालिसिस के पांचवें कड़ी में हम लोग देखने वाले हैं Mumbai Indians का स्क्वाड एनालिसिस। हम लोग देखेंगे क्या रहेगा Mumbai Indians का मजबूत पक्ष, क्या रहेगा कमजोर पक्ष, और ये देखा जाएगा कि कौन से चार ओवरसीज खिलाड़ी इनके शुरुआती प्लेइंग इलेवन में खेल सकते हैं। और देख और एट लास्ट हम लोग ये देखा जाएगा कि क्या रहेगी उनकी शुरुआती मैचों की बेस्ट पॉसिबल इलेवन। तो आइए अब हम लोग देख लेते हैं Mumbai Indians का स्क्वाड एनालिसिस। सबसे पहले हम लोग एनालिसिस किया जाएगा उनके पेस डिपार्टमेंट का, जो इस बार का सबसे लीदल पेस अटैक माना जा रहा है सभी टीमों में, वो इनका Mumbai Indians का पेस अटैक है, जो कि उनके पेस अटैक को लीड करेंगे जसप्रीत बुमराह और जोफ्रा आर्कर। दो जो खुशखबरी है Mumbai Indians के सभी फैंस के लिए, जो पिछली बार इन्वेस्टमेंट हुआ था जोफ्रा आर्कर के ऊपर, खेले नहीं थे एक भी मैच, वो पहले से ही बता दिया गया था कि जोफ्रा आर्कर इस सीजन नहीं खेलेंगे। अगर आपको फिर भी उन्हें ऑप्शन में उतारा गया था कि अगर आपको लेना है तो आप ले लो, तो वही Mumbai Indians ने थोड़ा सा बिजनेस वाला टैक्टिक्स लगाया कि पिछली बार कम लोग उन पे जाएंगे, इस वजह से आर्कर के ऊपर मुंबई ने एक साल बिना फालतू के पैसा इन्वेस्ट किया है, लेकिन इस बार उसका इन्वेस्टमेंट का रिटर्न लेने का टाइम आ गया है। जोफ्रा आर्कर और जसप्रीत बुमराह लीड करेंगे पेस अटैक। और दूसरी जो सबसे बड़ी न्यूज है या खुशखबरी है सभी MI फैंस के लिए कि जसप्रीत बुमराह भी फुली फिट हैं, एनसीए में ट्रेनिंग कर रहे हैं और ये भी आईपीएल तक पूरी तरीके से फिट हो जाएंगे। तो जोफ्रा आर्कर और जसप्रीत बुमराह दोनों फिट हैं और दोनों लीड करेंगे पेस अटैक को, तो डेथ ओवर की तो समस्या इस बार खत्म, मतलब डेथ ओवर में जोफ्रा आर्कर और जसप्रीत बुमराह फेंकते हुए दिखेंगे। और क्या करने वाला है उस समय अपोनेंट का बैटर, ये देखने लायक रहेगा जब दोनों top quality pacer death over specialist lead करेंगे अपनी टीम को डेथ ओवर में, तब देखने लायक रहेगा कि उस वक्त अपोनेंट का बैटर क्या कारनामा कर पाएगा या फिर वहीं धाराशायी हो जाएगा। तो ये चीज देखने लायक रहेगी। और जो इनके तीसरे पेसर होंगे वो भी विदेशी होंगे, वो विदेशी होंगे, वो रहेंगे जेसन बेहरेनडॉर्फ या झाय रिचर्डसन में से कोई एक। ये दोनों भी अपने अपने देश के ऑस्ट्रेलिया के बेहतरीन पेसर माने जाते हैं टी ट्वेंटी cricket के, और मतलब इनका जो पेस तिकड़ी है वो अपने अपने देशों का वर्ल्ड बेस्ट बॉलर माने जाते हैं वो चारों। अगर बात करें Jofra Archer, Jasprit Bumrah, Jason Behrendorff या झाय रिचर्डसन, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा, झाय रिचर्डसन या जेसन बेहरेनडॉर्फ में, वो तब डिपेंड करेगा कि उस वक्त किसका परफॉर्मेंस किसके साथ है, जेसन बेहरेनडॉर्फ या झाय रिचर्डसन का, कैसा नेट में बॉलिंग कर रहे हैं, जिस जो फील अच्छा करेगा उस वक्त उस दिन उस दिन वो मैच खेलता हुआ दिखेगा, मतलब झाय रिचर्डसन या जेसन बेहरेनडॉर्फ। मतलब कहीं से भी पेस अटैक में कमजोर नहीं दिख रही है, जो कि शुरुआती इलेवन में पेस अटैक खेलेगी वहां मुंबई इंडियंस। हाँ, ये थोड़ा सा एक ड्रॉबैक इनके पास ये है कि अगर जसप्रीत बुमराह जो कि इंजरी से जूझ रहे हैं लेकिन अब फिट हो गए हैं, अगर बीच में कहीं फिटनेस इशू आता है तो इनके पास बुमराह का नो रिप्लेसमेंट। यहां पे क्वेश्चन मार्क रहेगा कि बुमराह का ऐसा कोई इंडियन पेसर नहीं है जो 30% भी बुमराह के जगह रिप्लेस कर सके। यहां से यहां तक आप देख लो, चाहे यहां से यहां तक देख लो, पूरा का पूरा ठप पड़ा है, कोई ऐसा पेसर नहीं है इनके पास जो बुमराह को रिप्लेस कर सके। यहां पे मतलब यहां पे बुमराह का रिप्लेसमेंट नहीं है इनके पास। बस यही बात है कि इनको यही प्रे कर कर चलना होगा कि बुमराह का पूरा संस्करण विदाउट इंजरी बीत जाए। तो इनका ये रहा पेस एनालिसिस। तो पेस एनालिसिस हमने देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से चार ओवरसीज प्लेयर रहेंगे जो कि शुरुआती मैचों में खेलते हुए आपको दिखेंगे। अगर मैं चार ओवरसीज प्लेयर की बात करूं जिसमें कि जो फर्स्ट नेम किसी के भी जहन में आएगा कौन खेलेगा, तो वो रहेंगे जोफ्रा आर्चर। जोफ्रा आर्चर का प्लेइंग इलेवन में अगर फिट होते हैं, फिट रहेंगे तब तक फिट रह लेते हैं तो वो श्योर खेलेंगे। दूसरा नाम अगर आता है तो वो है टिम डेविड का। मतलब दो प्लेयर जो एकदम श्योरिटी हैं वो है जोफ्रा आर्चर, दूसरे टिम डेविड। और इस ऑक्शन में तो इस बार कैमरून ग्रीन पे इतना खर्चा कर दिया है कि उनको प्लेइंग इलेवन में ना खिलाए तो फिर तो वो बिजनेस का उनका पूरा फंडा ही खत्म हो जाएगा अंबानी फैमिली का। तो कैमरून ग्रीन मतलब तीन जो फिक्स हैं जिनको स्टार्टिंग इलेवन में खेलना ही खेलना है, चाहे उनका फॉर्म चाहे जैसा रहे आईपीएल के शुरुआत में वो रहेंगे टिम डेविड, जोफ्रा आर्चर और कैमरून ग्रीन। जो चौथा उनका रहेगा वो दो में से कोई एक जिसका उस दिन फॉर्म अच्छा रहा वो खेलेगा, जैसे कि जैसन बेहरेनडॉर्फ या तो झाय रिचर्डसन में कोई एक। तो ये चार ओवरसीज प्लेयर, तीन जो फिक्स हैं वो है टिम डेविड, जोफ्रा आर्चर और कैमरून ग्रीन, ये तीनों फिक्स खेलते हुए दिखेंगे। और जैसन बेहरेनडॉर्फ या झाय रिचर्डसन में कोई एक खेलता हुआ आपको उस दिन के हिसाब से दिखेगा। तो ये तो इनके ओवरसीज खिलाड़ी हैं। जो बैकअप्स में ओवरसीज खिलाड़ी हैं वो रहेंगे डेवाल्ड ब्रेविस। अगर कोई नहीं खेलता है तो टिम डेविड की जगह डेवाल्ड ब्रेविस आपको खेलते हुए दिखेंगे। अगर अनफॉर्म चले जाते हैं टिम डेविड तो यहां पे ये खेलते हुए दिखेंगे। और उसके बाद यही बैकअप के तौर पे हैं। और डेनियल सैम्स को तो इस बार रिलीज कर दिया उन्होंने। तो ये ओवरसीज इंपॉर्टेंट ओवरसीज खिलाड़ी हैं जो आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं, हमने बात किया उनके पेस अटैक का, हमने बात किया उनके ओवरसीज खिलाड़ी कौन से खेलेंगे। अब हम लोग देख लेते हैं इनका टॉप थ्री कौन कौन से रहेंगे। जो टॉप थ्री इनका जैसे पेस डिपार्टमेंट है उसी तरीके से टॉप थ्री है इनका। इनका टॉप थ्री भी काफी लीदल माना जा रहा है, काफी आ, मतलब काफी स्ट्रांग माना जा रहा है। अगर हम देखें इनका टॉप थ्री तो उसमें कैप्टन रोहित शर्मा के साथ ईशान किशन ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। तो ईशान किशन का जो हालिया फॉर्म है वो उनके साथ है। अभी भारत की तरफ से डबल सेंचुरी मारा, अपना पहला ही सेंचुरी ओडीआई का कन्वर्ट कर दिया किसमें, डबल सेंचुरी में। तो वो कॉन्फिडेंस लेकर ईशान किशन आएंगे इस बार के आईपीएल में और वो देखने लायक रहेगा बात कि ईशान किशन और रोहित शर्मा की जोड़ी कितनी खतरनाक हो सकती है वो सबको पता है और सबने देख भी लिया है कि ईशान किशन का क्या टैलेंट है। तो Ishan Kishan will be player to watch out in this IPL. और उसके बाद नंबर थ्री की बात करते हैं। नंबर थ्री पे आपके सूर्य कुमार यादव आते हैं। World best T twenty batter अगर किसी को कह सकते हैं तो वो है सूर्य कुमार यादव। चाहे जितना हम लोग रोहित शर्मा का अप्रिसिएशन कर लें, चाहे जितना ईशान किशन की बात कर लें, लेकिन टैलेंट की अगर हम लोग बात कर लेंगे, शॉट सिलेक्शन की बात कर लेंगे, शॉर्ट रेंज की बात कर लेंगे, उसमें सूर्य कुमार यादव से कोई पार नहीं पा सकता। तो Surya Kumar Yadav is will be the key here. यहां पे इनका जो लोअर मिडिल ऑर्डर अभी मैं डिस्कस करूंगा जो कमजोर है उसको ग्लू की तरह काम करेंगे सूर्य कुमार यादव और वहीं पे सूर्य कुमार यादव का रोल काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा इस बार के आईपीएल में। तो हमने अभी देखा कि इनके टॉप थ्री के बारे में, रोहित शर्मा के बारे में देखा, ईशान किशन के बारे में देखा और सूर्य कुमार यादव के बारे में देखा। अब बात कर लेते हैं मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर, जो इनका वीक पॉइंट है इस बार के, जैसे पिछले आईपीएल में था इस आईपीएल में भी वीक पॉइंट है, जबकि इनके पास एक्सपीरियंस्ड फिनिशर कोई नहीं है। अगर हम लोग इनका मिडिल ऑर्डर और लोअर लोअर मिडिल ऑर्डर देखा जाए, जिसमें कंसिस्ट कौन कौन करेगा ये पहले देख लेते हैं। तिलक वर्मा, दूसरे खिलाड़ी होंगे भारतीय युवा रमनदीप सिंह और तीसरे खिलाड़ी होंगे आपके टिम डेविड और चौथे होंगे कैमरून ग्रीन। और टिम डेविड को भी मार्क आउट कर लिया जाए तो टिम डेविड, तो ये एक दो तीन चार खिलाड़ी होंगे जो इनका मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर पूरा करते हुए दिखेंगे। तो आप देख कर ही बता सकते हो कि यहां पे एक्सपीरियंस की कमी है, एक्सपीरियंस यहां पे फिर से ब्लंट है यहां पे Mumbai Indians. और यहां पे आप देखोगे कि इनकी कितनी कमी खल रही है कि अभी तक हार्दिक पांड्या, कुणाल पांड्या और कायरन पोलार्ड का इन्होंने रिप्लेसमेंट नहीं ढूंढ पाया है। तो यहां पे कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले अदा करते थे हार्दिक पांड्या, कुणाल पांड्या और कायरन पोलार्ड इस MI टीम के लिए, वो इनको पिछले सीजन रियलाइज हो गया था और इस सीजन भी रियलाइज हो सकता है और इंपॉर्टेंट मैचेज में ये इनको फिर से हॉन्ट करने वाला है। अगर हम बात कर लें, एक बार एनालिसिस कर लें तो कैमरून ग्रीन को इन्होंने लंबा अमाउंट देकर खरीदा तो है, लेकिन अभी अभी तक उन्होंने जो भी टी ट्वेंटी cricket खेला है उसमें एज अ ओपनर खेला हुआ है, लेकिन यहां MI में ओपनिंग का कोई स्लॉट नहीं है। एक ही शर्त पे ये ओपनिंग कर सकते हैं कि अगर रोहित शर्मा अपना पोजीशन सेक्रीफाइस करके मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट हो जाए, उस जो इनका मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर थोड़ा इनएक्सपीरियंस दिख रहा है उसको मजबूती प्रदान करने के लिए, तो रोहित शर्मा की जगह कैमरून ग्रीन ओपनिंग कर सकते हैं। अदरवाइज आपका यही रहेगा कि कैमरून ग्रीन फिनिशर की रोल में रहेंगे और यहां पे वो कैसा परफॉर्म करेंगे किसी को नहीं पता। बस एक ही चीज फेवर में जाएगी, जितने मैचेज होम ग्राउंड में होंगे, वानखेड़े पिच पे होंगे, पीछे शॉर्ट होंगी वहां कैमरून ग्रीन लंबे लंबे छक्के मार सकते हैं, लेकिन अभी तक ये टेस्ट के प्लेयर ही माने जाते थे। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया सीरीज हुआ, वहां पे चोटिल हुए प्लेयर, कैमरून ग्रीन को मौका मिला और वहां पे ओपनिंग करके उन्होंने अच्छा खासा रन बनाया था, जिस वजह से एकाएक इनका डिमांड बढ़ गया टी ट्वेंटी cricket में। अदरवाइज कैमरून ग्रीन एक टेस्ट प्लेयर इससे पहले माने, माने जाते थे और इनका डोमेस्टिक में भी परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी cricket में उतना अच्छा नहीं रहता था। बट एट अ सडन इन्होंने अपना फॉर्च्यून चेंज किया और ये टी ट्वेंटी क्रिकेटर बन गए और आईपीएल के सेकेंड हाईएस्ट बायर एक, एकाएक बन गए। तो कैमरून ग्रीन अभी भी इनके ऊपर क्वेश्चन मार्क रहेगा कि इंडिया में वो कैसा परफॉर्म करते हैं। फिर बात करते हैं रमनदीप सिंह, अभी भी ये इनके पास इनएक्सपीरियंस, कैसा ये खेलेंगे किसी को नहीं पता। पिछली बार तीन चार मैच लास्ट में खेले हुए थे। तिलक वर्मा ने पिछले, पिछला सीजन काफी बेहतरीन गया था, इन्होंने दिखाया था कि इनके पास टैलेंट है, मिडिल ऑर्डर ये थोड़ा सा मजबूत करते हुए दिख रहे हैं MI का, बट स्टिल पिछली बार इनका पहली बार ये आ, सबके सामने आए थे। अब इनके वीडियोस देखे जा, जा रहे होंगे, इनका स्ट्रांग पॉइंट, इनका वीक पॉइंट एनालिसिस किया जा रहा होगा। इस बार का इनका आईपीएल डिफाइन करेगा कि what a player is Tilak Varma. Tilak Varma कैसे प्लेयर हैं, मतलब वो प्रेशर इवॉल्व कर पाते हैं या नहीं, या अगर उनका वीकनेस पकड़ लिया जाता है तो उसके बाद वो कैसा परफॉर्म करते हैं, ये तिलक वर्मा के देखा जाएगा। फिर उसके बाद अगर हम बात करें टिम डेविड का, ये तो प्रूवन फिनिशर हैं, काफी लंबे लंबे हिट मारते हैं और यहां पे ये थोड़ा सा पिछली बार इनके साथ जाती हुई थी कि कुछ मैचेस खिलाकर उसमें अच्छा परफॉर्म किया था, बट स्टिल उनको बैठा दिया गया। लेकिन इस बार पूरा इनको रन मिलने वाला है, पूरे मैचेस खेलने वाले हैं, तो यहां पे जो इन्वेस्टमेंट है टिम डेविड का थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है MI के लिए। अगर टिम डेविड फॉर्म में रहे तो इनकी थोड़ा सा फिनिशर की जो पिछली बार समस्या थी, पोलार्ड आउट ऑफ फॉर्म थे, फिर भी पोलार्ड को मौके दिए जा रहे थे, टिम डेविड नहीं खेल रहे थे। अगर टिम डेविड फॉर्म में रहे तो यहां पे थोड़ा सा इनको उस चीज से कम परेशानी होगी, बट स्टिल टिम डेविड अभी टिम डेविड को आईपीएल में और इंटरनेशनल लेवल में उस तरीके का परफॉर्मेंस देख करते हुए नहीं देखा गया है, तो ये अभी प्रूव करना बाकी है। तो प्रूवन प्लेयर की बात करें तो इनके मिडिल लोअर मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर में कोई नहीं है, बस इनके साथ एक ही चीज हो सकती है, या तो रोहित शर्मा शिफ्ट हो जाए मिडिल ऑर्डर में, या तो टॉप थ्री रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव या ईशान किशन, किसी एक को डिसाइड करना होगा हर मैच में 20 ओवर खेलना, तभी जाकर इनके जो मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर या फिनिशर की समस्या है वो खत्म हो सकती है। तो हमने अभी तक देख लिया इनका पेस डिपार्टमेंट, इनका top order batting, middle order, lower middle order, finishers. अब हम लोग देख लेते हैं इनके स्पिनर्स। अगर हम स्पिनर्स की बात करें तो कुमार कार्तिकेया इनके मेन स्पिनर होंगे, इस बार खेलते हुए दिखेंगे। ये left arm wrist spin plus left arm orthodox, मतलब ये कुलदीप यादव भी हैं प्लस ये अक्षर पटेल भी हैं, तो इनके पास ये वेरिएशन है कि ये दो गेंदबाजी एक साथ कर लेते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी फेंक लेते हैं और लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन भी फेंक लिया करते हैं। दूसरे इनके स्पिनर रहेंगे ऋतिक शौकीन, जो कि प्लेइंग इलेवन में तो शुरुआत में जगह नहीं बनाएंगे। अगर कार्तिकेया का फॉर्म अच्छा नहीं रहा तो ऋतिक शौकीन आपको खेलते हुए दिखेंगे। कुमार कार्तिकेया का जो रिसेंट परफॉर्मेंस है काफी अप्रिसिएटिंग है, रणजी ट्रॉफी में चार विकेट दो विकेट इस हिसाब से लिया हुआ है, तो यही प्लेइंग इलेवन में स्टार्टिंग इलेवन में आपको जगह बनाते हुए दिखेंगे। उसके बाद इनका साथ देते हुए दिखेंगे तिलक वर्मा कुछ ओवर, कुछ ओवर्स आपके अगर डेवाल्ड ब्रेविस खेले तो डेवाल्ड ब्रेविस, तो ये और रमनदीप सिंह ये इनका साथ देते हुए प्लेइंग इलेवन में दिखेंगे। रमनदीप सिंह की बात करें तो यहां पे हो गया रमनदीप सिंह, और जो बैकअप में है इन्होंने इस बार पीयूष चावला पे दाव खेला है। अगर जहां पे पीछे स्पिन के लिए ज्यादा सपोर्टिव हुई वहां पे पीयूष चावला भी आपको एक पेसर कम करके पीयूष चावला के साथ भी जा सकती है टीम इंडिया, या रमनदीप सिंह को कम कर कर एक बैटर को डिक्रीज करके, not team India Mumbai Indians, sorry for that, तो पीयूष चावला के साथ भी रमनदीप सिंह कम, को कम करके जा सकती है। तो स्पिन डिपार्टमेंट बात कर लें, कौन कौन से लोग कंप्रोमाइज करते हैं, मेन इनके स्पिनर रहेंगे इस बार कुमार कार्तिकेया, फिर उसके बाद ऋतिक शौकीन, कुछ ओवर तिलक वर्मा डाल लिया करेंगे, कुछ ओवर रमनदीप सिंह डाल लिया करेंगे, और जहां पे स्पिन के लिए ज्यादा सपोर्टिव रहेगी वहां पे पीयूष चावला एक बैटर को कम कर पीयूष चावला को खिला लिया जाएगा। तो आते हैं अपने वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट कड़ी में कि क्या होगा MI का स्टार्टिंग बेस्ट पॉसिबल 11 क्या हो सकता है। तो आपके स्क्रीन पे है MI का बेस्ट पॉसिबल 11। एक बार मैं नाम पढ़ देता हूं। ओपनिंग करते हुए रोहित शर्मा, ओपनिंग करते हुए दिखेंगे रोहित शर्मा, ईशान किशन, नंबर वन डाउन पे सूर्य कुमार यादव, नंबर टू डाउन पे तिलक वर्मा, ये तो फिक्स रहेगा। टिम डेविड नंबर पांच, कैमरून ग्रीन नंबर छह, रमनदीप सिंह और कैमरून ग्रीन में इंटरचेंज भी हो सकता है। फिर उसके बाद जोफ्रा आर्चर दिखेंगे पेस में, जहां रिचर्डसन या जैसन बेहरेनडॉर्फ में कोई एक, जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया है। कुमार कार्तिकेया को मैं मेन स्पिनर मान के चल रहा हूं, ये खेलते हुए दिखेंगे। देन जसप्रीत बुमराह। तो देख लेते हैं कौन कौन से स्पिनर होंगे इनके पास। कुमार कार्तिकेया मेन स्पिनर होंगे, जिनका साथ देते हुए दिखेंगे आपको तिलक वर्मा, मतलब चार ओवर कुमार कार्तिकेया और जरूरत पड़ी तो तिलक वर्मा प्लस रमनदीप सिंह इनका साथ देते हुए दिखेंगे। तो अगर इनके हम बात कर लेते हैं पेसर्स की, तीन पेसर्स जसप्रीत बुमराह, झाया रिचर्डसन या जैसन बेहरेनडॉर्फ में से कोई एक, फिर जोफ्रा आर्चर, तो तीन पेसर, एक कुमार कार्तिकेया, चार इनके मेन बॉलर, जो पांचवें बॉलर रहेंगे, तीन पेसर कुमार कार्तिकेया चौथे, जो पांचवें बॉलर रहेंगे कैमरून ग्रीन, फिर रमनदीप सिंह की जरूरत अगर पड़ी तो रमनदीप सिंह और तिलक वर्मा की जरूरत पड़ी तो तिलक वर्मा। तो ये इनका चार मतलब कंप्रोमाइज होता है बॉलिंग अटैक। अगर हम बात कर लेते हैं बैटिंग अटैक की, तो ओपनिंग करते हुए दिखेंगे रोहित शर्मा, ईशान किशन, वन डाउन पे सूर्य कुमार यादव, मिडिल ऑर्डर में तिलक वर्मा, टिम डेविड और लोअर मिडिल ऑर्डर में कैमरून ग्रीन, रमनदीप सिंह। तो ये इनका था पूरा प्लेइंग इलेवन। तो आज के MI के स्क्वाड एनालिसिस में बस इतना ही। अपना कोविड से ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, हाथों को सैनिटाइज करते रहें, मास्क पहनते रहें और जय हिंद, जय भारत।